एक इसको एंटी गुजर चुनाव बना दिया गया। एंटी गुजर चुनाव बनाने में क्या रहा कि जो कुछ गुजरों के लड़के थे उन्होंने जाके सम्राट मिहिर भोज के बोर्ड गांव गांव में लगा दिए। अब उन बोर्ड के लगने से क्या हुआ, जो नॉन गुजर कौम है, गुजर तो दस परसेंट है, नब्बे परसेंट तो और थे हिंदू मुस्लिम मिला करके, वो कहने लगे साहब ये तो गुजर गर्दी में आ रहे हैं और इनको वोट नहीं देना, और खानपुर में चुनाव एंटी गुजर बन गया। तो ये ज़बरदस्ती के ऐसे हथकंडे अपनाए गए, अन्यथा ऐसा कुछ नहीं है। एक फैक्टर वो भी रहा है कि भूमिका बना करके ज़बरदस्ती थोपा गया कि इनके अंदर गुजरवाद है, जबकि मैंने शुरू से सैनी समाज, चौहान समाज, कश्यप समाज, अपना प्रजापति समाज, धीमान समाज, एससी समाज, मुस्लिम समाज, सबको सम्मान और प्यार दिया। नहीं तो चार बार विधायक कैसे बनता आदमी, जब गुजर तो दस परसेंट ही है, नब्बे परसेंट तो और हैं। तीन चुनाव मेरी धर्मपत्नी ने जीते हैं जिला पंचायत के, और पहले चुनाव में रानी देवयानी सिंह को 96 परसेंट वोट मिली थी। भारत में रिकॉर्ड बना था 96 परसेंट वोट का जो उनको वोट मिली थी। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम हम सर्व समाज के व्यक्ति हैं। आज भी जो आंदोलन चल रहे हैं कि सम्राट मिहिर भोज के लिए आप नहीं बोल रहे हैं, भैया ऐसा है, मुझे सबका सम्मान रखना है, खाली एक का बन के नहीं रहना कि वो लेवल मेरे पे लग जाए और मुझे लगातार चुनाव हरवा दिए जाए। ये चुनाव हम हारे इसीलिए कि हमारे पे गुजरवाद का लेवल लग गया था। उमेश क्या पैदा हो गया था बीस साल इक्कीस साल पहले जब मैं विधायक था? क्या विधायक के रूप में पैदा हुआ? आगे देखा उसने, जाए और जाकर के आरटीआई में प्रश्न डाले। पत्रकार है वो, कोई अनपढ़ नहीं है। आरटीआई से पता करे कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने बाणगंगा का बांध कब बनाया, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने सोलानी नदी का बांध कब बनवाया, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने गंगा नदी का बांध कब बनवाया, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने 22 किलोमीटर लंबा भोगपुर से बालावाली का बांध कब बनाया। उसके बाद बात करें। विधायक के लिहाज से तो उमेश कुमार के दूध के दांत भी नहीं टूटे, हम के बारे में क्या बोलेगा वो। एक साल हो गया कुछ काम कराया इसने, डेढ़ साल हो गया। मैंने डेढ़ साल में, एक साल के अंदर सौ करोड़ का काम इक्कीस साल पहले कराया था, जो आज के तीन सौ करोड़ के बराबर है। बताओ कौन सा डिग्री कॉलेज खोला, कौन सी आईटीआई आईटीआई बनाई, कौन सा पुलिस थाना खोला, कौन सा हॉस्पिटल खोला, कौन सा बिजली घर बनाया, कहाँ गांव में बिजली ले गया, कौन सा बांध बनाया, ये सब काम मैंने एक साल में कर दिए थे। वो काम नहीं करता है, दुष्प्रवृत्ति का है, अपराधी के बलात्कार के मुकदमे में फंसा हुआ है, मेरठ में कार चोरी के मुकदमे में जेल गया है, त्रिवेंद्र रावत जी की सरकार में जेल गया है। ऐसे व्यक्ति से क्या मुकाबला करना? आज चुनाव कराइए, बीस हजार की वोट से हारेगा वो।
अच्छा सर, ऐसी क्या वजह रही, लगातार आप 20 साल तक वहाँ पे जो है विधायक रहे, उसके बाद में ऐसी क्या वजह रही, आप क्या मानते कि कहीं ना कहीं कोई कमजोरी रही या कोई इस तरह की वजह रही जो इस बार आपको जो है हार का सामना करना पड़ा?
वो उसको
नमस्कार, स्वागत है आपका Breaking Plus News में। उत्तराखंड में एक विधानसभा है, खानपुर विधानसभा, जो कि बहुत ज़्यादा चर्चित विधानसभा है और वहाँ पर लगातार चार बार विधायक रहे प्रणव सिंह चैंपियन जी आज हमारे साथ में बातचीत करने के लिए है। बातचीत करेंगे सर, सबसे पहले स्वागत है आपका Breaking Plus News में।
Thank you so much.
Sir, जिस तरह से आप देख रहे होंगे जल भराव की समस्या और लगातार जो है उसमें एक दूसरे के ऊपर जो है बयानबाजी और इस तरह की तमाम चीज़ें सामने आ रही है, तो आप इस मामले को किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, ऐसा है, जब प्राकृतिक आपदा आती है उसमें राजनीति का करना बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। आप दूसरे के मर्म को समझें। किसी के घर की छत नहीं रही, किसी के घर का अनाज एकदम से ख़त्म हो गया, रात को बारह बजे पानी आया, बेचारे सो रहे थे, किसी का बच्चा बह गया, किसी की भैंस मर गई, आप उसमें राजनीति कर रहे हैं, अपनी रोटियाँ सेक रहे हैं किसी की अर्थी पे, गलत बात। मैं देखिए 2002 में पहला विधायक हिंदुस्तान में था जो ट्रैक्टर पे कलेक्टर को बैठा के ले गया छाती छाती पानी में। 2002 में एस के महेश्वरी डीएम थे। उसके बाद बाढ़ आई 2010 में, हमारे मीनाक्षी सुंदरम डीएम थे, उनको मैं ट्रैक्टर पे ले गया। क्यों ले गया? क्योंकि बाढ़ के पानी के बीच में उन लोगों के पास आप जाओगे जो गमज़दा हैं, जो परेशान हैं, उनके अंदर हौसला आएगा कि हमारा विधायक, हमारा कलेक्टर ज़िले का आया, हमारी सरकार आई है। और उसी के बल पे मैंने उनके लिए योजना स्वीकृत कराई। तटबंध का मैंने निरीक्षण कराया, तटबंध मैंने बनवाए, जहाँ गंगा जी बिल्कुल खाली थी, पानी आया करता था, मैंने बाढ़ को रोका। लेकिन मैं लगातार अनुरक्षण कार्य करता था, बाँध में तरेर नहीं आने देता था, बांधों को मजबूत रखता था। डेढ़ साल से भाई उमेश कुमार जी विधायक बने हैं खानपुर में, इनके द्वारा दो सीजन निकले 2022-2023 का, मार्च, अप्रैल, मई, जून, चारों महीने में कोई तटबंध का अनुरक्षण, कोई मरम्मत नहीं करवाई गई, कोई सफाई नहीं करवाई गई, जिसके फलस्वरूप इदरीशपुर में बाँध टूटा, मोहम्मदपुर में बाँध टूटा और तमाम तरह की प्रलय क्षेत्र में आ गई, लोग बर्बाद हो गए, किसानों की खेती खत्म हो गई।
लेकिन जो फिलहाल मौजूदा विधायक है उमेश शर्मा, वो वो ये कहते हैं कि जो है ये लगातार 20 साल से समस्या है और जो 20 साल से विधायक थे उन्होंने नहीं किया, इस तरह के आरोप मतलब कि मीडिया के माध्यम से इस तरह की चीज़ें उन्होंने बोली है।
उमेश क्या पैदा हो गया था 20 साल 21 साल पहले जब मैं विधायक था? क्या विधायक के रूप में पैदा हुआ? आगे देखा उसने, जाए और जाकर के आरटीआई में प्रश्न डाले। पत्रकार है वो, कोई अनपढ़ नहीं है। आरटीआई से पता करे कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने बाणगंगा का बाँध कब बनाया, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने सोलानी नदी का बाँध कब बनवाया, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने गंगा नदी का बाँध कब बनवाया, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन ने 22 किलोमीटर लंबा भोगपुर से बालावाली का बाँध कब बनाया। उसके बाद बात करें। विधायक के लिहाज से तो उमेश कुमार के दूध के दांत भी नहीं टूटे, हम के बारे में क्या बोलेगा वो। एक साल हो गया, कुछ काम कराया इसने? डेढ़ साल हो गया। मैंने डेढ़ साल में, एक साल के अंदर सौ करोड़ का काम इक्कीस साल पहले कराया था, जो आज के तीन सौ करोड़ के बराबर है। बताओ कौन सा डिग्री कॉलेज खोला, कौन सी आईटीआई आईटीआई बनाई, कौन सा पुलिस थाना खोला, कौन सा हॉस्पिटल खोला, कौन सा बिजली घर बनाया, कहाँ गाँव में बिजली ले गया, कौन सा बाँध बनाया, ये सब काम मैंने एक साल में कर दिए थे। वो काम नहीं करता है, दुष्प्रवृत्ति का है, अपराधी के बलात्कार के मुकदमे में फंसा हुआ है, मेरठ में कार चोरी के मुकदमे में जेल गया है, त्रिवेंद्र रावत जी की सरकार में जेल गया है। ऐसे व्यक्ति से क्या मुकाबला करना? आज चुनाव कराइए, बीस हजार की वोट से हारेगा वो।
अच्छा सर, ऐसी क्या वजह रही लगातार आप 20 साल तक वहाँ पे जो है विधायक रहे, उसके बाद में ऐसी क्या वजह रही, आप क्या मानते हैं कि कहीं ना कहीं कोई कमजोरी रही या कोई इस तरह की वजह रही जो इस बार आपको जो है हार का सामना करना पड़ा?
देखिए, इसका सबसे बड़ा कारण था मेरे पैर में गंभीर चोट का लगना।
मेरे पैर में एंकल जो होता है टखना, उसके तीन लिगामेंट में से दो टूट गए थे। दिसंबर जनवरी दो माह मुझे बेड रेस्ट पर रहना पड़ा और दस फरवरी को चुनाव था। दस दिन में हम क्या काम कर लेते? फिर एक इसको एंटी गुजर चुनाव बना दिया गया। एंटी गुजर चुनाव बनाने में क्या रहा कि जो कुछ गुजरों के लड़के थे उन्होंने जाके सम्राट मिहिर भोज के बोर्ड गाँव गाँव में लगा दिए। अब उन बोर्ड के लगने से क्या हुआ? जो नॉन गुजर कौम है, गुजर तो दस परसेंट है, नब्बे परसेंट तो और थे हिंदू मुस्लिम मिला करके, वो कहने लगे साहब ये तो गुजर गर्दी में आ रहे हैं और इनको वोट नहीं देना, और खानपुर में चुनाव एंटी गुजर बन गया। तो ये ज़बरदस्ती के ऐसे हथकंडे अपनाए गए, अन्यथा ऐसा कुछ नहीं है। आज भी सारा समाज मुझे अपना मानता है। हमने बाढ़ ग्रस्त क्षेत्र में जाकर के दौरे किए, जैसे हम विधायक के समय काम करते थे इक्कीस साल पहले, उसी तरह सक्रियता मैंने अब भी निभाई। मुख्यमंत्री जी को बुलाया, कृषि मंत्री जी को बुलाया, सिंचाई मंत्री जी को बुलाया, सांसद जी आए, पूरे क्षेत्र में हमने दौरे किए और किसानों के फायदे के लिए हमने तीन घोषणाएं करा दी बहुत बड़ी। पहली घोषणा, जो बिजली के बिल हैं उनको किसानों को तीन महीने का नहीं देना है। जो कोऑपरेटिव का उनका लोन वगैरह लिए हुए सहकारिता के, वो भी उनको अदा नहीं करने हैं। और सबसे बड़ी बात है, हमने मुआवजा निश्चित कर दिया मुख्यमंत्री जी ने हमारे आग्रह पर। तो हम तो बहुत आभारी हैं अपनी सरकार के मुख्यमंत्री जी के, और किसान भी बहुत आभारी हैं कि हमने तत्काल जन कल्याण बाढ़ के बाद करा दिया।
सर अगर बात करें खानपुर विधानसभा की तो कुछ लोगों में इस तरह की चीज़ें रही, जैसे कि आपने अभी कहा कि जो है प्रणव सिंह गुर्जरों को सपोर्ट करता है या इस तरह की चीज़ें लगातार चलती रहती है। हालांकि आपको जो है सर्व समाज और सारी बिरादरी ने जो है वोट करते रहे, लेकिन इस बार क्या मानते हैं, क्या षड्यंत्र इस तरह की जो है भूमिका बनाई गई है, क्या वजह आप मानते हैं किस तरह की रही है?
एक फैक्टर वो भी रहा है कि भूमिका बना करके ज़बरदस्ती थोपा गया कि इनके अंदर गुजरवाद है, जबकि मैंने शुरू से सैनी समाज, चौहान समाज, कश्यप समाज, अपना प्रजापति समाज, धीमान समाज, एससी समाज, मुस्लिम समाज, सबको सम्मान और प्यार दिया। नहीं तो चार बार विधायक कैसे बनता आदमी, जब गुजर तो दस परसेंट ही है, नब्बे परसेंट तो और हैं। तीन चुनाव मेरी धर्मपत्नी ने जीते हैं जिला पंचायत के, और पहले चुनाव में रानी देवयानी सिंह को 96 परसेंट वोट मिली थी। भारत में रिकॉर्ड बना था 96 परसेंट वोट का, जो उनको वोट मिली थी। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम हम सर्व समाज के व्यक्ति हैं। आज भी जो आंदोलन चल रहे हैं कि सम्राट मिहिर भोज के लिए आप नहीं बोल रहे हैं, भैया ऐसा है, मुझे सबका सम्मान रखना है, खाली एक का बन के नहीं रहना कि वो लेबल मेरे पे लग जाए और मुझे लगातार चुनाव हरवा दिए जाए। ये चुनाव हम हारे इसीलिए कि हमारे पे गुजरवाद का लेबल लग गया था।
तो सर मतलब कि अभी क्या देखते हैं जो खानपुर विधानसभा की जो अभी स्थिति है, क्या मानते हैं वो वहाँ पर ठीक काम हो रहा है या नहीं हो रहा है? अगर आप वहाँ पर होते तो आप किस तरह से काम करते या किस तरह की आप भूमिका बनाते जिस तरह से जल भराव की समस्या अभी?
बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा। देखिए, हम किसी की कमी निकालने के लिए बयान नहीं दे रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरा जो क्षेत्र है, जिसको मैंने बच्चे की तरह पाला बीस साल तक, आज अगर उसकी दुर्दशा हो रही है, उसका कोई वारिस नहीं मिल रहा, लावारिस की तरह से हो गया है, तो बुरा लगता है। फिर हमें ही रहनुमा बन के जाना पड़ता है। और हमने इस डेढ़ साल में कभी कमर नहीं दिखाई क्षेत्र के लिए। हमेशा जैसे विधायक के समय रहते थे, इसी तरह से हम क्षेत्र के लिए लगातार समर्पित रहे और बाढ़ में भी मैं दिन रात लगा रहा, अपने मंत्रियों को लाया, अपने अधिकारियों को लाया, जहाँ पीडब्ल्यूडी को ला करके सड़क की मरम्मत कराई, बाँध का अनुरक्षण मैंने कराया। आज भी लगाऊँ, भले ही पद पर नहीं हूँ, लेकिन विधायक से ज़्यादा काम कर रहा हूँ। रही बात जो आपने पूछी दूसरी, अगर आप पद पे होते तो क्या? निश्चित रूपेण ये नौबत ही ना आती। जैसे मैंने 20 साल में तबाही नहीं होने दी, ऐसे तबाही ना होने देता। और मेरी धर्मपत्नी इस बार चुनाव लड़ी, अगर वो जीत जाती तो महिला ओबीसी कोटे में निश्चित रूपेण खानपुर को कैबिनेट मंत्री का पद मिलता और बहुत सारी अच्छी चीज़ें हो जाती, विकास हो जाता, जो अब नहीं हो रहा है।
तो विधायक जी, मेरा आपसे आखिरी सवाल है, क्या आप अपनी खानपुर की जनता को Breaking Plus News चैनल के माध्यम से क्या संदेश या क्या चीज़ें कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो कहना चाहूँगा हमेशा आशावान रहें। बुरा वक्त है, कुछ समय रहता है निकल जाता है, अच्छा बुरा वक्त आता जाता रहता है। हर रात की एक सुबह होती है और वो सुबह जल्दी होने वाली है और हर दिया बुझने से पहले फड़फड़ाता है। छोटे भाई उमेश कुमार का यही हाल है, उसे दिख रहा है तुम हार रहे हो, तुम जो है हाईकोर्ट में मुकदमा चल रहा है, इलेक्शन पिटीशन का हमारे क्षेत्र के लोगों ने डाला हुआ है, उसकी सिक्योरिटी हटाने का भी डाला हुआ है, वो भी सुनवाई जल्दी होने वाली है। तो इसका अंत आ गया है, इसके कार्यकर्ता भी इससे परेशान है, जनता भी परेशान है। तो मैं जनता से ये कहूँगा कि आप आशावान रहें, शीघ्र आपको आपका पुराना मुख्य सेवक मिलने वाला है और आप और हम मिलकर के खादर की तस्वीर और नई तकदीर और तदबीर लिखेंगे।
प्रणव सिंह चैंपियन जी हमारे साथ में थे बातचीत करने के लिए, जो अपनी बात बड़ी बेबाकी से रखते हैं और लगातार जो है लगातार 20 साल तक विधायक रहे। हमसे उनसे बातचीत की, जो जल भराव की खानपुर की आज के समय की सबसे बड़ी समस्या बनी है, उस पर उन्होंने बेबाकी से अपनी बात रखी। कैमरा पर्सन देव के साथ मोनू सैनी, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश।